हेलो दोस्तों, तो मैं हूं अर्जुन और आज का वीडियो होगा हमारा Wifistudy के बारे में। आप सब ने Wifistudy का नाम सुना होगा, जितने भी लोग गवर्नमेंट एग्जाम के प्रिपरेशन करते हो, राइट। लेकिन बताना चाहूँगा कि आप लोग अगर Wifistudy में जॉब करना चाहते हो तो वहाँ अप्लाई करने का सही तरीका क्या है, अगर वहाँ पर फैकल्टी बनना चाहते हो या कंटेंट राइटर बनना चाहते हो तो क्या करना होगा, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे आप अप्लाई कर सकते हो। निश्चित रहिए दोस्तों, लॉकडाउन का टाइम है, बहुत मुश्किल चल रही है, बहुतों का जॉब गया है, बट निश्चिंत रहो, जहाँ है अर्जुन वहाँ मिलेगा आपको जॉब। मैं हर तरह की जॉब लाऊंगा, हर तरह की कोशिश करूंगा ताकि आपको एम्प्लॉयमेंट मिल जाए। तो बताना चाहूँगा जो लोग Wifistudy के बारे में नहीं जानते, Wifistudy यूट्यूब के बहुत ऊंचे मुकाम पे है, उनके बहुत सारे सब्सक्राइबर बेस उनका बहुत बड़ा है और वो गवर्नमेंट एग्जाम्स के प्रिपरेशन करवाती है। बैंक हुई, एसएससी हुई, रेलवे हुई, ये सारे जितने भी एग्ज़ाम्स हैं। अगर आप भी अ, इंडिया में तो आप लोग बहुत लोग सब ने कभी ना कभी तो गवर्नमेंट एग्ज़ाम का प्रिपरेशन किया ही होता है। तो अगर आपको उस सेगमेंट में अगर आपकी गवर्नमेंट जॉब क्लियर नहीं हो रही है, तब तक आप अभी कहीं जॉब करना चाहते हैं तो आप एक बार Wifistudy में ट्राई कीजिए। जैसा मैं आपको बताना चाहूँगा, मैंने टेक्स्ट बुक के बारे में बताया है, जो, जो सेम गवर्नमेंट जॉब की ही प्रिपरेशन कराते हैं। अगर आप वहाँ अप्लाई करना चाहें तो क्या कर सकते हैं। तो इसी तरह मैं आपको बताता रहूँगा कि कैसे कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं और प्रोसेस क्या होगा। तो अभी के लिए Wifistudy सबसे बड़ी चा-, बहुत बड़ी चैनल है यूट्यूब पर और वहाँ वो पढ़ाते हैं। क्या पता आपको भी वहाँ पढ़ाने का मौका मिल जाए, ऑनलाइन क्लासेस कंडक्ट करने का। तो मैं आपको अपने मोबाइल के स्क्रीन पे ले जाऊंगा, वहाँ जाके मैं आपको पूरा डिटेल्स दूंगा कि कैसे कैसे आप अप्लाई कर सकते हो। उसके लिए दोस्तों वीडियो के साथ बने रहो और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर दो। और जी सुन लो भाई, अगर आपको लगता है कि आपकी किसी फ्रेंड को जॉब की ज़रूरत है तो उसे ये शेयर भी कर दो। चलिए हम अपने चलते हैं मोबाइल। चलिए दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे मोबाइल के स्क्रीन पे। हम चलते हैं यहाँ पे कैसे हम अप्लाई कर सकते हैं। हमें यहाँ पे टाइप करना होगा Wifistudy। जैसे ही आप Wifistudy सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ Wifistudy करियर आ गया, आपको इस पर क्लिक करना। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको पहला ऑप्शन दिख जाता है, career WiFi opportunity at Wifistudy। आपको इस पर क्लिक करना है दोस्तों। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे वैसे आपको यहाँ पे एक कोट लिखा हुआ मिलेगा Wifistudy का कि अगर आप वही इंथुसियास्टिक इंडिविजुअल हैं जो कि आप पूरा मेहनत करना चाहते हो और पढ़ाई के तरीके को बदलना चाहते हैं तो ये जॉब बिल्कुल आप ही के लिए है और यहाँ आप अप्लाई कीजिए। जैसे आप कुछ भी यहाँ पे लिख के अपना पहला नाम आप टाइप कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आप पहला नाम टा-, नाम टाइप करते हैं, जैसे आपने ए बी सी टाइप किया, जैसे ही आप नाम टाइप करते हैं तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाता है। कितने सारे ऑप्शन है, आप ज़रा देखिए। एजुकेटर का है जो वीडियो फैकल्टी होंगे, जो जैसे आप Wifistudy के चैनल पे जाएंगे तो आप देखेंगे कि वहाँ पे फैकल्टी पढ़ाते हैं वीडियो में, तो उसके लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको ए पे क्लिक करना होगा। अगर आप सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट हैं, आपको किसी सब्जेक्ट का अच्छा नॉलेज है लेकिन आप पढ़ाना नहीं चाहते हैं वीडियो पे बनाने में, या फिर आप घबराते हैं, तो फिर आप कंटेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपका इंग्लिश अच्छा है और हिंदी पर भी अच्छी पकड़ रखते हैं आप, तो ट्रांसलेटर के लिए अप्लाई कर सकते हैं इंग्लिश से हिंदी। चौथा जो यहाँ पे ऑप्शन मिलता है वो टाइपिस्ट का है या डेटा एंट्री ऑपरेटर का है, जहाँ पे आपको कोई चीज़ दे दिया जाएगा, आपको उसे टाइप करना होगा, बहुत ही उम्दा है। पांचवा जो है वो आपका स्टूडियो ऑपरेटर या वीडियो एडिटर। अगर आपको वीडियो एडिटिंग की स्किल आती है, अगर आप वीडियो एडिटिंग अच्छे से करना जानते हैं तो आप इस जॉब के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। एक होता है यूट्यूब एनालिस्ट या यूट्यूब एसईओ। अगर आप मानते हैं कि आपने यूट्यूब पे काम किया, आप साथ में कुछ और काम भी करना चाहते हैं, यूट्यूब पर आपकी अच्छी पकड़ है, तो आप ज़रूर इस पर भी अप्लाई कर सकते हैं। एक पाँच सातवां ऑप्शन है आपके पास जहाँ पे आपको यूट्यूब कम्युनिटी मैनेजर का भी डेजिग्नेशन मिलता है। अगर आपको अगर इसमें कोई भी इंटरेस्ट है तो आप ज़रूर इस पे अप्लाई कीजिए। अगर आपको इसमें कुछ आइडिया है, आपने काम किया है, तब ये और भी बढ़िया बात है आपके लिए। अगर आप सेल्स में प्रोफेशनल है, सेल्स में आपकी महारत हासिल है, तो सेल्स में भी आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए कैटेगरी मैनेजर के लिए भी आपके यहाँ पे जॉब निकली हुई है। अगर आप आईटी से बिलोंग करते हैं, वेब डिज़ाइनिंग आती है, ग्राफिक डिज़ाइनर हैं आप, तो ज़रूर अप्लाई कीजिए, यहाँ पे बहुत बढ़िया ऑप्शन है। इसके बाद आपका वेब या फिर एपीआई डेवलपर का डेजिग्नेशन के लिए है, एंड्रॉयड या आईओएस डेवलपर के लिए जॉब है, आईटी या सिस्टम इंजीनियर के लिए है। अगर आप में को इसमें से कुछ भी आती है तो आप अप्लाई कीजिए। जैसे मैं सब्जेक्ट मैटर के लिए अप्लाई कर रहा हूँ, जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो आपको ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप सब्जेक्ट मैटर हैं तो एक्सपर्ट हैं तो कौन से सब्जेक्ट में आप पढ़ाना के लिए कैपेबल समझते हैं खुद को, एसएससी या रेलवे, बैंक और इंश्योरेंस। इधर आपका डिफेंस के लिए आप जाना चाहेंगे, टीचिंग एग्जाम्स के लिए यूपीएससी लेवल का आप पढ़ा सकते हैं, स्टेट लेवल एग्जाम्स के लिए आप कैपेबल हैं, या इंजीनियरिंग एग्जाम्स में आपने महारत हासिल की है, या कोई और एग्जाम है इसके अलावा जिस पर आपको अच्छी पकड़ है। तो मैं अभी के लिए एसएससी और रेलवे सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हमारे पास एक और ऑप्शन आता है जहाँ पे आपको सब्जेक्ट के ऑप्शंस दिए जाते हैं जो भी एसएससी या रेलवे में आते हैं। जैसे आप देख सकते हैं क्वांट्स, रीजनिंग, इंग्लिश, जो भी यहाँ पे एसएससी और रेलवे के पेपर हैं वो सारे यहाँ पे मेंशन है। चलिए मैं अभी के लिए इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि आपका वर्क एक्सपीरियंस कितने टाइम का है। अगर आप अपना वर्क एक्सपीरियंस मान लीजिए आप एक साल का आपका वर्क एक्सपीरियंस है तो आप सिलेक्ट कर वन सिलेक्ट कीजिए और ओके कर दीजिए। यहाँ पे आपको लिखना है कि why should they hire you, आपको क्यों हायर किया जाए, आप में क्या बात है, आपको ये सिलेक्ट करना है। अगर आप कुछ भी लिख देते हैं, ओके कर दिया जैसे आपने, और आप अगला ऑप्शन जो आपको आता है उसमें आपको सिलेक्ट करना होता है कि आप कितने हार्ड वर्किंग हैं, आप अपने आप को खुद को खुद को खुद से टेन में कितना रेट करते हैं। मान लीजिए मैंने सेवन किया। इसके बाद आपके पास आता है कि आपका हाईएस्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है। आप मान लीजिए टाइप करते हैं कि आपका बीकॉम है, तो जैसे ही आपने बीकॉम टाइप किया, यहाँ पे आपका जॉब लोकेशन दो है। पहले आपको याद होगा कि वो जयपुर से ऑपरेट करते, लेकिन अब वो बात नहीं रही। देखिए पहले वो दिल्ली और जयपुर में उनका ऑफिस हुआ करता था, देखिए, लेकिन अभी चेंज हो चुका है ये चीज़ें। अभी जैसे ये Wifistudy बड़ा हो रहा है, देखिए अब उनका लोकेशन, जो लोकेशन दिया जा रहा है, एक दिल्ली गुड़गांव का, एक है बेंगलुरु का। अभी के लिए दिल्ली गुड़गांव वाला सिलेक्ट कर लेते हैं और फिर आपको यहाँ पे टाइप करना है कि आप सैलरी कितना लेना चाहेंगे। अभी के लिए मैं थर्टी थाउजेंड टाइप कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आए। और ये पर मंथ सैलरी डालिएगा दोस्तों, पर एनम नहीं। और आपको अपना मेल आईडी देना है। जैसे देखिए एटी थ्री परसेंट कंप्लीट हो चुका है। जैसे आप कोई भी मेल आईडी दे, देते हैं तो फिर आपको आगे बढ़ना है इसके बाद, ठीक है। जैसे आप आगे बढ़ते हैं, देखिए मैंने आपका मेल आईडी दे दिया। जैसे मैं यहाँ पे मेल आईडी दूंगा तो उसके बाद हमें एक नया ऑप्शन आएगा। देखिए मैंने मेल आईडी दे दिया। जैसे आप मेल आईडी देते हैं तो आपका फ़ोन नंबर मांगा जाता है। जैसे आप फ़ोन नंबर देंगे तब आपको टाइप करने का ऑप्शन आ जाएगा और फिर आप जाके सबमिट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आई होप आपको ये समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया है तो आप ज़रूर इस पर अप्लाई कीजिए। आप जैसे ही अप्लाई करेंगे उसके बाद आपको कॉल बैक आ जाएगा या फिर मेल आएगा। आप निश्चिंत रहिए दोस्तों, आपको पूरी पूरी मदद की जाएगी यहाँ पे। अगर आप पहली बार आए हैं यहाँ पे इस चैनल पर और आपको जॉब से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपके कोई फ्रेंड्स इस जॉब के बारे में ढूंढ रहे हैं तो उनको भी ये वीडियो शेयर कीजिए और अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जी धन्यवाद दोस्तों।